फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर क्या चलते हैं किचन की तरफ। आज हम बना रहे हैं बेसन के गट्टे। ये मैंने एक कटोरी बेसन लिया है, इसको मैंने पहले से ही छान के तैयार रखा है। और ये मैंने, अगर आप ग्राम में देखेंगे तो ये बेसन कम से कम 100 ग्राम होगा। और इसको मैंने एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच पिसा हुआ धनिया डाल देंगे ये, और एक चौथाई चम्मच ही हम इसमें सौंफ धनिया डाल देंगे जो घर का पिसा हुआ है, और गरम मसाला डाल देंगे एक चौथाई चम्मच। इस तरीके से सारे मसाले डल गए हैं। अब हम एक चम्मच कसूरी मेथी लेंगे, इसको दोनों हाथों से बहुत अच्छे से क्रश कर लेंगे और अपने बेसन में डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब चम्मच की सहायता से सारे मसाले को हम बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पानी की छींटों को मारते जाएंगे और कम से कम हम इसका सॉफ्ट भी नहीं और हार्ड भी नहीं, बिल्कुल ठीक ठाक डो लगा के हम तैयार कर लेंगे। इस तरीके से एकदम सारा पानी नहीं डालेंगे, इससे डो हमारा खराब भी हो सकता है। इसीलिए हम देखिए थोड़ा थोड़ा पानी की छींटे मारेंगे और डो लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से, देखिए मैं हाथों से बहुत अच्छे से मसल रही हूँ। अब थोड़े से पानी की आवश्यकता और है। देखिए इस तरीके से ये डो बन के मेरा तैयार हो जाएगा। अगर हम पानी की मात्रा की ज़रूरत करेंगे तो इसमें हमें दो बड़े चम्मच पानी लगा था, इससे ज़्यादा पानी हमें नहीं चाहिए। इस तरीके से परफेक्ट डो बन के तैयार हो चुका है। देखिए इस तरीके से मैंने बेसन का डो बना के तैयार कर लिया है। मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ कि ये डो कैसे बना है। देखिए ना सॉफ्ट है, यानी कि ना हार्ड है ना मुलायम है, बिल्कुल हमें बीच बीच का डो चाहिए, बिल्कुल राइट। अब देखिए इस तरीके से हमने बेसन का डो बना के तैयार कर लिया है। अब इसका गोल गोल पेड़े बना लेंगे और लमसम इसकी तीन लोइयां कट कर लेंगे एक साइज की। देखिए अब हमने तीन लोइयां कर ली हैं। अब इसमें जो भी हमें ज़्यादा या कम लग रहा है उसमें बेसन थोड़ा सा मिला देंगे। अब इसकी लोइयां बना लेंगे और हाथों की सहायता से इसके रोल बना लेंगे। देखिए इस तरीके से गोल गोल रोल बना के तैयार कर लेंगे एक साइज के। देखिए इस तरीके से मैंने गोल गोल रोल बना के तैयार कर लिया है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से एक रोल बन के मेरा तैयार हो गया है। अब हम दूसरा रोल बना लेते हैं। देखिए इस तरीके से अब हमने दूसरी भी लोई ली है, उसको भी हाथों पे अच्छे से इसको भी गोल गोल रोल बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो पाटे पे भी बना सकती हैं, लेकिन ये आसानी से हाथों पे ही बन जाता है। देखिए इस तरीके से दो रोल बन के मेरे तैयार हो चुके हैं। अब तीसरा रोल भी बना लेंगे। देखिए तीनों रोल बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गए हैं। देखिए अब इधर मैंने गैस ऑन करके नॉन स्टिक फ्राई पैन में कम से कम दो ग्लास पानी रख दिया है।
पानी थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। पानी हमारा थोड़ा सा गर्म हो चुका है। अब हमने जो गट्टे बना के रखे हैं बेसन के, इसको डाल देंगे। तीनों गट्टों को हम इसी गर्म पानी में डाल देंगे और कम से कम पाँच छः मिनट तक इसको उबलने देंगे। इधर मैंने दो बड़े प्याज कट करके रखी हैं, छः सात हरी मिर्च, लहसुन की कलियाँ हैं, आठ नौ और ये एक टमाटर है। इनको अच्छे से धुल के कट करके तैयार रखा है। अब देख लीजिए, इस तरीके से मैंने पतली पतली प्याज कट करके तैयार रखी है। अब इधर ये मैंने मिक्सी जार लिया है। अब इसमें अपने टमाटर, लहसुन, मिर्च और प्याज को ट्रांसफ़र कर लेंगे। एक चम्मच इसमें पानी डाल देंगे और लिड लगा के इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से पेस्ट बन के तैयार हो गया है। मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। देखिए, इस तरीके से मैंने पेस्ट बना लिया है। इधर हमारे गट्टे भी अच्छे से उबल गए हैं। देखिए, कम से कम गट्टों को उबलते हुए तीन चार मिनट का समय लग गया है। जितने गट्टे जितने अच्छे उबल जाएँगे, ये हमारे पानी के ऊपर तैरने लगेंगे। इसका मतलब है गट्टे हमारे बहुत अच्छे से उबल गए हैं। कम से कम गट्टों को उबल, उबलने में छः मिनट का समय लग जाएगा, क्योंकि हमें बहुत अच्छे से गट्टों को उबाल लेना है। देखिए कितने अच्छे से गट्टे मेरे उबल गए हैं और गट्टे बिल्कुल ऊपर आ गए हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट तरीका है गट्टे उबालने का। देखिए इस तरीके से अब हम इनको पानी से बाहर निकाल लेंगे और इस पानी का यूज हम सब्जी में यूज कर लेंगे ग्रेवी बनाने के लिए। देखिए इस तरीके से मैं तीनों गट्टों को निकाल लूंगी। देखिए अब मैंने एक प्लेट में अपने गट्टे निकाल लिए हैं। गैस को ऑफ कर देंगे। देखिए गट्टों को ठंडे होने में पाँच मिनट का समय लग गया था। देखिए कितने अच्छे गट्टे बने हैं। अब इनके गोल गोल पीसेस कट कर लेते हैं। इस तरीके से मैं सारे गट्टों को कट कर लूंगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए इस तरीके से मेरे गट्टे भी कट गए हैं। ये gatte ki sabji बहुत टेस्टी बनी थी। अगर आपने इस ट्रिक से बना ली तो आप यही कहेंगे कि हम जब भी आपके घर में सब्जी ना हो तो आप इस तरीके से बेसन के gatte ki sabji बना सकते हैं और सबकी तारीफ भी पा सकते हैं। इस तरीके से हमारे बेसन के गट्टे भी कट गए हैं। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है। अब इसमें एक चम्मच सरसों का तेल लगा देंगे। जब तेल अच्छे से हो जाएगा तब इसमें आधे छोटे चम्मच जीरा डाल देंगे, एक तेजपात के पत्ते डाल देंगे और जो हमने लहसुन, प्याज, हरी मिर्च कट पेस्ट बना के रखा था इसको डाल देंगे।
आधी छोटी चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच धनिया डाल देंगे। अब इस मसाले को कम से कम भूनने में दो मिनट का समय लग जाएगा, क्योंकि मसाला जितना अच्छा भुनेगा सब्जी हमारी उतनी ही अच्छी बनेगी। देखिए इस तरीके से मसालों को भूनने में एक मिनट का समय लग गया है। अभी मसाला हमें और भूनना है। अब इसमें हम एक चम्मच कस्तूरी मेथी डाल देंगे क्रश करके। कितना अच्छा सा मसाला भुन के तैयार हो चुका है। अब इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। देखिए इस तरीके से मसाले को अच्छे से चलाते रहेंगे, जिससे मसाला हमारा नीचे से जलेगा भी नहीं और मसाले में बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। एक चम्मच खट्टा दही डाल देंगे। दही की हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने टमाटर का भी इस्तेमाल किया है। अभी हम दही को खूब अच्छे से मसाले में चला लेंगे। मसाले को जैसे दही हमारा फटेगा भी नहीं और मसाले में बहुत अच्छे से दही मिल जाएगा। इस तरीके से पूरे मसाले को भूनने में तीन मिनट का समय लग गया था। अब जो हमने गट्टे कट करके रखे थे उनको डाल देंगे और मसाले में आधे मिनट तक खूब अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरीके से गट्टे हमारे बहुत अच्छे से भुन गए थे मसाले में। अब हम ग्रेवी के लिए पानी लगा देते हैं। हमें अधिक ग्रेवी नहीं चाहिए, थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए। इस तरीके से आप जैसी ग्रेवी खाना चाहते हो आप ऐसा ही पानी को यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने जिसमें गट्टे उबाले थे बेसन के, उस वही पानी में ग्रेवी में लगा रही हूँ। देखिए अब इसको पकने में कम से कम दो मिनट का समय लग जाएगा कि गट्टे हमारे पहले से ही खूब अच्छे से उबल के तैयार हैं। अब इसमें आधे छोटे चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डाल देंगे। देखिए इस तरीके से अब इसको भी और अच्छे से पक चुके हैं गट्टे हमारे। गट्टे में बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। देखिए इस तरीके से देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ गट्टे मेरे कितने अच्छे से बने हैं। एक गट्टा मैं आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट गट्टे बने हैं। जब भी आपके घर में कोई सब्जी ना हो तो आप इस तरीके की सब्जी का एंजॉय कर सकते हैं। अब हम इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी सी gatte ki sabji बनी है। देखिए इस तरीके से besan ki sabji बिल्कुल तैयार हो चुकी है गट्टे की। मेरी सबने बहुत इंजॉय किए थे पराठों से। देखिए कितनी बढ़िया और टेस्टी बनी है। अब हम पराठे भी बना लेते हैं इसके साथ, फिर आपको प्लेट लगा के दिखाते हैं जो हमने बहुत इंजॉय की थी। देखिए इस तरीके से मैं आटा पहले से ही लगा के रखा था। अब इसकी लोई कट कर लेंगे। अब इसको तिकोने साइज में बेल के तैयार कर लेंगे। इस तरीके से मैंने तिकोना पराठा बेल के तैयार कर लिया है। इधर मैंने पहले से ही तवा रख दिया था, तवा अच्छे से हो गया है। अब अपने पराठे को डाल देंगे, पराठे को पलट देंगे अच्छे से। अब इसमें ऑयल लगा लेंगे उलट पलट करके।
इस तरीके से हम ऑयल लगा देंगे। देखिए इस तरीके से उलट पलट करके ऑयल लगाते जाएंगे और पराठे को बहुत अच्छे से सेक लेंगे। देखिए इस तरीके से ये पराठा भी सिक के तैयार हो चुका है। कितना बढ़िया पराठा बना है। देखिए इस तरीके से एक पराठा बनके मेरा तैयार हो चुका है। इसको थोड़ा सा सिकने देंगे, फिर इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए अब इस पराठे को सिक गया है। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब हम दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं। देखिए इसको भी सेक लिया है। अब इसमें हम gatte ki sabji लगा देते हैं। देखिए कितनी यम्मी gatte ki sabji बनके तैयार हुई है और इसके साथ दही लगा देते हैं। इस तरीके से ये थाली देख के सबका मन प्रसन्न हो गया और सबने gatte ki sabji को पराठे से एंजॉय किया। आप चाहे चपाती और चावल से भी एंजॉय कर सकते हैं। प्लीज़ प्लीज़ अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। thanks for watching. फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय, टेक केयर। आप इसको बनाने के बाद मुझे कमेंट ज़रूर करना। Thanks.